वेल्कम गाइच फोरम एमके चैनल में आपको बहुत बहुत स्वागत है सब्सक्राइब किज़े फोरम एमके चैनल को और पाते रही है ऐसी एजुकेशनल वीडियो सो गैज फाइनली रास्तान जेनेम का काउंसलिंग रिजेट आ चुका है किसको कौन सा कोलेज मिला और कोलेज मिलने के बाद उनको क्या करना है और जिनको कोलेज नहीं मिला उनको क्या करना है अगर जो कोलेज मिल गया बट आपको पसंद नहीं है आप दूसरा कोलेज लेना उसके लिए आपको क्या करना है और देखिए प्रावेट काउंसलिंग यानि कि प्रावेट कोलेजिस के लिए काउंसलिंग कब होगी और गौर्वर्मेंट के लिए काउंसलिंग कब होगी सारी बाते हम इस वीडियो में गेन करने वाले तो चलिए स्टू करते हैं पहले तो आप यह देख रहो हूं यह टिप पढ़नी इसको हम समझेंगे ठीक है और पहले हम आपको लिश्ट दिखा देते हैं पर आप सब कुछ देख सकते हो कि अलोटमेंट लिस्ट आ चुकी है यहाँ पर मेल और फेमेल की इन सभी के बाते हम यहाँ पर करेंगे और फाइनली जो नोटी से वो भी हम यहाँ पर देखेंगे अभी हम आपको दिखा देते हैं यह देखें यहाँ पर आप देखेंपा रहेंगे मेल और फेमेल दोनों की लिस्ट आ चुकी है और आप अपना अलोटमेंट लेटर यहाँ से डाउनलूट कर सकते हो आपको जो कॉलिज मिलने के बाद आपको कौन-कौन से डॉकुमेंट्स लेके आपको जो कॉलिज एलोट से गेन करने वाले और जिनका नमर नहीं आया है उनको क्या करना है उनकी बात हम यहाँ पर करेंगे तो चलिए तो गाइस पहले टिप पढ़िए इसको हम यहाँ पर देख लेते और जनरल नर्सिंग यानिकी जेनेंग ट्रेंडिंग सतर टॉंटी टॉंटी में राज के जो के अंदरों पर प्रवेस है तो परतम ओनलाइन काउंसलिंग सुची अप्रोड हो चुकिए गाइस सेगिंड काउंसलिंग होगी या नहीं होगी गवर्मेंट कोलेज जिनको नहीं मिला है उनको मिलेगा नहीं मिलेगा सब कुछ यहाँ पर हम जानेंगे की नोटिस को पहले क पहले कि उप्योक्त विशानों गर्थ लेके कि जन्रल नर्सिंग प्रिक्षण सतर टौंटी टौंटी की दिनाग 20 नॉमबर 20 टोंटी को आयोजित ओनलाइन काउंसलिंग परिकिरिया राज्य सरकार से प्राप्त निरदेर सुनशार संपाधित की जा चुकिए जिसमें प्रिक्षन के इंद्रों में उनकी निर्दारिजश सीटों पर और प्राप्त विकलपक पत्रों पर और उनलायन कांसलिंग के विरतनासार उपलग रिक्ष सीटों पर आउंटित गया जा चुका है उनके प्रेसेटेज के हिसाब से ठीक है और जो इस्टुडेंट को नहीं मिल की सुची विबा की वेबसाइट पर अपलोड कर दी है ठीक है चैनित योगे ब्यारते अपना आउंटित पत्र विबा की वेबसाइट से डाउनलोड कर लीजे प्राप्त कर लीजे ठीक है और जिनका नंबर आ चुका है जिनको कोलेज एलोटमेट हो चुका है वो दिनाक 28 उपस्तित प्रविष नहीं लेते हैं तो ऐसे अभ्यारती को अस्ताय प्रविष सवतें लिस्त कर दिया जाएगा अगर आप नहीं जाते है तो डेट यहां पर दे दीगे उसे पहले पहले आपको जाना होगा ठीक है कौन कौन से डोकुमेंट्स आपको लेके जाने सारी बा डाउनलूड करना पड़ेगा तो गाइस पाइनली यह वह स्टुडेंट है जिनको कोलेज एलोट हो चुकी है यह पैस्ट काउंसलिंग लिस्ट है जिनका नंबर आ चुका है बहुत बहुत धन्यवाद और जिनका नंबर नहीं आया उनको गबराना नहीं है हम आपके साथ ह क्योंकि आपने चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर रहे हैं सारी इनपोर्मेशन आपको देते रहेंगे ठीक है और अगर आपने पेस्ट बूक पेपलो नहीं किया तो कर ले ना लिंक नीचे देवाए डिस्क्रिस्ट में हम आपके साथ है ताकि कोई भी ल generate देख लेनें उसके बाद अभ्यारतियान जिका आपको खुद का नाम और आपके पिताजी का नाम आपको मेच कर लेना है वहां सी कंडिशन में क्या होता है यारीज-वरी बतार्य-चार्इमपर पर पैल डेख लेने हैं धीक है तबहूशी कंडिशन में अश्ट-धरा रह खीए नहीं पर जो इनकी स्राइब होना है जब जाता है जिनके अच्छे सब्सक्राइब होती है वह किसी है केटेगरी का हो उनको जनरल की सीट मिल जाती है अगर अच्छे का से प्रसेंटेज होती है तो ठीक है तो इनको जनरल की सीट मिली है ठीक है जिनके चनमर होते हैं तो उनको अपर केटेगरी की मिल जाती है यहां पर आप देख सकते हो यहां पर आपका विजेजी का देख सकते हुई है यह आपको कौन से केटेगरी सीट मिले यह आपर दिया हुआ है ठीक है समझे में आ गया और इसके बाद आपके परसेंटेज दी हुई है और इसके बाद अपने डेटो पर त्यांस देख लेना है और फिर भी कोई भी डाउट लगे कोई भी समझा लगे तो परकार साब को अगर आपके पास कंप्यूटर या पर लैपटोप है तो वहां पर सीधा आप अपना नाम सेर्च कर सकते हूँ सीधा आपको मिल जाएगा ठीक है और यह जैपूर की है सब यह जिस्टिक के आपको यहां पर मिल जाएगी जितने भी आपके रास्तान में जिल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करना है जिनका नंबर आगया उनको तो अपने डॉकूमेट्स जितने भी है ना सारे लेके कॉलेज में चले जाना है ठीक है अट्टैस नॉमर से पहले पहले उसके बाद कोई सुनवाए नहीं होगी उसका बरीज जिनका आगया और जिनका नहीं आया बिल्कुल भी नहीं कि यहाँ नहीं कर युंबर नहीं नहीं डॉमिन होगे जिननका नंमर नहीं यह यहँ है यहाँ आप दोशय कलिण केंडिगेट नमबर आने के बावजूद भी कॉलेज नहीं लेता है ना तो आपको मिल जाएगी सेट काउंसलिंग में ठीक है यह देखिए यह फिर मेल किए सबीकी यहां पर दिया आए अंकिता कुमार काफी सारी अच्छी परसेंटेज हैं इनको बहुत बहुत धन्यवाद ठीक है अब हम मेल की भी देख लेते हैं ठीक है काफी सारी लंबी लिष्ट है लिंक देदेंगा डिस्क्रिशन में वहां से आप इसको ले लिजेगा मेल की देख लेते हैं चलिए सो यहां पर यह मेल की भी है इसको भी ले लेते हैं अपन और गैज यह देखिए आपके मेल काउंसलिंग लिस्ट जिसका नमबर आ चुका है जिसको कोलेज एलोट हो चुका है कौन सा कोलेज हो आए सब कुछ यहां पर दिया हुआ है ठीक है जैसे कि यहां पर जेने माइडी देख लिजे अभ्यारति का नाम और अपने पादर्स का नेम और अपने डेटोगर तब से मे है इनको बहुत बुधत दनवाद क्यों मिलें क्योंकि पर्सेंटेज अच्छा था इसलिए यह इनको जन्डाल की मिल आ ठीक है और यहां पर बहुत सारी ज्यादा मिले क्योंकि उसको प्राइटिक दी जाते हैं और मेल को कम दी जाती है इसलिए यहां पर उनको कम बारा बारा देख पार होंगे आप यहां पर बीलोडा में देख लो आपके जितने भी पालिका देख लो जहां पर भी गवर्मेंट टेस्ट कोलेजे से सबका यहां अपको अपना नाम डूड लेना है और कोई भी समझ या रहे हो डूडने में समझने में तो सीधा पैस्बूग इस्टागराम पर मिल जाओ हमारी पैस्बूग इस्टागराम कर लिए के नीचे दियावा है इसक्रिस्वन में अब रही बात जिनका नमर नहीं आया है उनको क की आ ग когда गिए तो आपको क्या करना यह जो लाश में डिया हुए नहीं इस से आपको अपना ओंक ट्र डाउनलोड कर लेना है ठीश यहाँ पर क्लिक करो गड़े तो कुछ इस पर काले है यहाँ पर आपको अपना डाले ना है जे नेम इड़ी ठीक मिल दिन बहुत आर्पको लेकर मिलें तो हुआ है इससे प्रकार होता है बहुत सारे इ स्टौिएंत क्या करत दा ह मिलें हो छिए तो गैज वो तो आपका एडिशन होने के बाद ही ट्रांसपर अगर सीट वेकांट होगी ना तब ही पॉसिबल ले ठीक है उसी परकार होता है अगर आप सेगेंड काउंसलिंग में तो आपको जिनका नमर नहीं आए वह मिल जाएगी बट वो ट्रांसपर का प्रोसेज होता है वो लग बहात है एनोसी बनानी पड़िते उसके लिए वह सारा प्रोसेज होता है आपने चैनल स्क्राइब करेंगे डांट वरी ठीक है तो यह तो आपको जिनको कोलेज मिलाएं वो करना है और जिनको नए कोलेज मिलाएं ना तो फिकर मत करो सेगेंड काउंसलिंग में फोलो कर लिजे लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ हुआ है पैस्बूक निस्टाग्राम पे कुछ भी स्वाल पूछ सकते हो लिंक नीचे दिया हुआ है